So guys finally PS5 Pro reveal हो चुका है और उसकी क्या क्या डिटेल्स है क्या क्या अपन को देखने को मिल रहा है एडवांस फीचर्स पुराने PS5 और इस PS5 Pro में क्या अपन को एडवांस देखने को मिल रहा है, उसी के बारे में अपन बात करेंगे। तो चलो वीडियो को चालू करते हैं, जिसने भी लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया वो कर देना, वो ज़रूरी है। सो गाइस सबसे पहले अपन PS5 Pro की डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। तो डिज़ाइन थोड़ी मतलब वही स्ट्रिप्स वाली डिज़ाइन है जो बहुत टाइम से लीक चल रही थी, तो वैसी की वैसी ही डिज़ाइन है। और साइज़ की बात करें तो साइज़ ये थोड़ा अपन को छोटा देखने को मिलेगा, जैसे कि प्रो वेरिएंट्स होते हैं तो बड़ा होता है, थिक होता है थोड़ा, तो ये अपन को जो स्लिम वेरियंट है और जो अपना इनका जो सबसे पहले जो इन्होंने सबसे first P S five pro P S five launch किया था उससे छोटा है ये और स्लिम के बराबर है जितना मैंने पढ़ा है। सो डिज़ाइन में तो यार यही कुछ चीज़ें थी। और अब अपन बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में। तो परफॉर्मेंस में इन लोगों ने तीन नई चीज़ें इंक्लूड करी है, जो है अपना सबसे पहले अपग्रेडेड जीपीयू। इन लोगों ने जीपीयू अपग्रेड करा है जो कि 67% मोर कंप्यूट यूनिट प्रोड्यूस करेगा पुराने वाले PS5 से, और 28% फास्ट मेमोरी, जिसकी वजह से अपन को 45% फास्ट रेंडरिंग देखने को मिलेगा। जो अपना गेम प्ले होगा वो 45% फास्ट रेंडर होगा इन दोनों चीज़ की वजह से। जैसे अपने पुराने PS5 में होता था उसमें फेडिलिटी मोड होता था और परफॉर्मेंस मोड होता था, तो मैक्सिमम मतलब मैं खुद भी परफॉर्मेंस मोड पे ही खेलता आ रहा हूँ अभी तक तो, क्योंकि भैया उसके अंदर थर्टी एफ पी एस आता था फेडिलिटी में, और परफॉर्मेंस पे करने के बाद सिक्सटी एटलीस्ट सिक्सटी तो आता था। मतलब सिक्सटी भी कॉन्स्टेंट नहीं है अभी भी, अगर मैं सही बताऊँ तो सिक्सटी भी कॉन्स्टेंट नहीं मिल पाते थे परफॉर्मेंस पे करने के बाद भी अपन को। तो PS5 Pro ये सारी दिक्कत अपनी ख़त्म कर देगा और अपन को एक स्मूथ सिक्सटी एफ पी एस अच्छे ग्राफिक्स पे रेंडर करके देगा गेम, जिससे अपन को क्या बोलते हैं अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा गेम प्ले का। और इन्होंने एडवांस रे ट्रेसिंग भी करी है, इसके अंदर अपन को और भी ज़्यादा एडवांस रे ट्रेसिंग देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा मतलब ऑलमोस्ट डबल हो जाती है, और कुछ सिनेरियोज में तो ट्रिपल भी हो सकती है। मतलब बहुत अच्छी खासी रे ट्रेसिंग अपन को देखने को मिलेगी PS5 Pro में। और जो बिग थ्री में जो आखिरी चीज़ है वो है ए आई ड्रिवन अपस्केलिंग, जिसकी वजह से वही अपना PSSR जैसे DLSS होता है तो इन्हें प्ले स्टेशन वालों ने भी PSSR निकाल दिया है, play station spectral super resolution, जो कि AI की मदद से अपना क्या बोलते हैं लो स्केल मतलब लो स्केल फुटेज या लो स्केल गेम प्ले को अपने को क्या बोलते हैं इनहेंस करके देगा, एक अच्छे खासी क्वालिटी देगा अपन को। मतलब सिक्सटी एफ पी एस तो देगा ही देगा। बाकी ये लोग बोल रहे हैं four K one twenty F P S भी बहुत सारे गेम सपोर्ट करेंगे अब PS5 Pro में, जो कि PS5 में नहीं करते। तो ये तो इनके सबसे ज़्यादा जो मेन फीचर इन लोगों ने पूरे अपने कल क्या बोलते हैं हाईलाइट करे, दस मिनट का जो भी इनका वो लाइव स्ट्रीम थी उसके अंदर इन लोगों ने जो ये बिग थ्री अनाउंस करे ये तो है अच्छे। बट अगर फिर भी अगर मैं बोलूँ जिस तरीके से मैंने देखा है पूरा इवेंट, मतलब दस मिनट का इवेंट, तो उसमें भाई क्वालिटी वाइज देखो मेरे को बहुत ज़्यादा कोई ऐसा एडवांस देखने को नहीं मिला। तुम पुराना अगर तुम्हारे पास है और तुम सोच रहे हो अपग्रेड करना है तो भाई बिल्कुल अपग्रेड मत करना, मेरे को तो बिल्कुल भी वर्थ इट नहीं लगा, क्योंकि भाई ये लोग स्टैंड भी सेपरेट बेचेंगे, पाँच तीन चार हज़ार रुपये का स्टैंड आता है इसका, वर्टिकल स्टैंड। और इसके साथ क्या बोलते हैं ये प्रो वर्जन है, प्रो वर्जन में एटलीस्ट इन लोगों को डिस्क वाला तो देना चाहिए था भाई, इन लोगों ने नॉर्मल दिया, बोला डिस्क तुम खरीदो, और डिस्क आती है दस हज़ार रुपये की, मैंने अभी देखी थी गूगल करके तो दस हज़ार रुपये की डिस्क है भाई। तो ये बहुत ज़्यादा एक नेगेटिव पॉइंट है। और प्राइस की बात करें तो सिक्स नाइन नाइन डॉलर रखा है इन लोगों ने, और सेवन नाइन नाइन यूरोज़ मेरे को जहाँ तक पता है।
तो प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई बता रहे हैं भाई PS5 Pro की, जो कि बहुत गलत है। और अगर इतनी प्राइस हाई भी कर रहे हो तो एटलीस्ट डिस्क भी दो या एक एक्स्ट्रा कंट्रोलर दो या कुछ तो ऐसी चीज़ दो, ना इन्होंने डिस्क ड्राइव दी ना ये लोग वर्टिकल स्टैंड दे रहे तो ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है। और 80-90% तो भाई पूरी पी एस की कम्युनिटी भाई बिल्कुल ना खुश है इसके क्या बोलते हैं प्राइस की वजह से और इनके जो भी क्या बोलते हैं फीचर्स है, क्योंकि क्वालिटी इतनी ज़्यादा इनहेंस नहीं करी गई है जिस हिसाब से लोग बोल रहे हैं कि 60 एफ पी एस देंगे हम। क्वालिटी, क्वालिटी में बिल्कुल मतलब, अ, 19-20 का फ़र्क तो नहीं बोलूँगा, बट है थोड़ा बहुत फ़र्क है, बट इतना ज़्यादा बिग डिफरेंस नहीं है। जो प्रो एक प्रो नाम जो होता है ना, प्रो नाम जो दिया गया है उस हिसाब से बिल्कुल भी प्रो नहीं है। बिल्कुल तुम अगर तुम्हारे पास पुराना पड़ा है तो भाई तुम तुम्हारा पी एस, पुराना PS5 रखो, अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से तो। और इसमें क्या बोलते हैं बैकवर्ड कॉम्पेटेबिलिटी भी रहेगी, मतलब क्या बोलते हैं अपने पुराने वाले जो games है पी एस फोर के या PS5 के, जो भी P S, base PS5 पे आए थे, तो वो तुमको PS5 Pro पे इनहेंस करके मिलेंगे, लाइक, अ, कॉम्पेटेबल रहेंगे वो, और भी फोर के वन ट्वेंटी पे भी जा सकते हैं और फोर के सिक्सटी तो आएगा ही आएगा। तो ये सब चीज़ें अपन को एक स्मूथ गेम प्ले देखने को मिलेगा PS5 Pro के अंदर। वाईफाई 7 का सपोर्ट देखने को मिल रहा है अपन को PS5 Pro में, जिसकी मेरे को लगता नहीं ज़रूरत है अपन को, बट स्टिल वाईफाई 7 दे रहे हैं वो लोग, तो ठीक है, not a big deal. और स्टोरेज की बात करें तो इसमें अपन को जो मतलब बेस वेरिएंट ही है जो अपन को नॉर्मल अपन को PS5 Pro देखने को मिलेगा, वो अपन को सीधा दो टी बी का देखने को मिलेगा, जो कि वो मेरे को एक अच्छी चीज़ लगी। बट प्राइस के मामले में यार थोड़ा हाई है, प्राइस इनको कम करनी चाहिए मेरे हिसाब से। तो कितनी करनी चाहिए मुझे पता नहीं, क्योंकि I N R में तो अभी अनाउंस नहीं हुआ है, इंडियन रुपीज़ में अभी तक कुछ नहीं पता कितने रुपए का आएगा, कितने का पड़ेगा, क्या पड़ेगा। बट मैंने स्टैंड की प्राइस देखी थी जो कि महंगी थी भाई, तीन हज़ार रुपये का स्टैंड था, और डिस्क ड्राइव भी भाई दस हज़ार रुपये की देखी थी मैंने, तो ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा। वैसे डिस्क कोई लेता नहीं है, बट स्टिल यार सम पीपल बाय, तो उनके हिसाब से बहुत महंगा है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो PS5 Pro किन लोगों को लेना चाहिए मेरे हिसाब से, तो भाई जिन लोगों के पास है ही नहीं PS5 और उनको लग रहा है ये उनके बजट में आ रहा है, तो भाई PS5 Pro ही लेना, क्योंकि मेरे पास बेस PS5 है और उसमें मैं परफॉर्मेंस करके खेलता हूँ, मेरे को बिल्कुल मज़ा नहीं आता, क्योंकि भाई क्वालिटी गिर जाती है। एफ पी एस तो 60 आ जाता है लेकिन क्वालिटी गिर जाती है, जो कि बहुत गलत सिस्टम है, समझ रहे हो तुम। इतना महंगा, मतलब महंगा तो नहीं बट पावरफुल मशीन लेने के बाद भी तुम क्या बोलते हैं क्वालिटी पे नहीं खेल पा रहे हो, परफॉर्मेंस करना पड़ रहा है तुम्हें, एफ पी एस चाहिए, तो भाई वो बहुत दिक्कत वाला काम है मेरे लिए। मेरे को PS5 मेरा जो पड़ा है साइड में, उसके साथ मेरे को बस एक यही चीज़ फेस करने को मिलती है कि क्वालिटी नहीं मिलती है। तो PS5 Pro में क्वालिटी इतनी ज़्यादा इनहेंस नहीं है, बट हाँ क्वालिटी है भाई, इतनी भी मतलब बुरा भी नहीं बोलूँगा, बट हाँ प्राइस वाइज यार तुम इतना कोई भयंकर जंप नहीं दे रहे हो तुम PS5 Pro में, तो उस हिसाब से जिन लोगों के पास नहीं है भाई वो तो ले लो अगर तुमको लग रहा है क्या बोलते हैं ज़्यादा महंगा नहीं पड़ेगा ये I N R में, वैसे तो महंगा है I N R में जब रिलीज़ होगा तो पता चलेगा, तो उस हिसाब से तुम ले सकते हो यार। बाकी तो मे बी मैं अपग्रेड करूँ नहीं करूँ मेरे को कोई आइडिया नहीं भाई, मैं तो ज़्यादा महंगा हुआ तो नहीं करूँगा, क्योंकि देखो मेरे को क्वालिटी चाहिए और एज अ गेमर मैं क्वालिटी ही प्रेफर करता हूँ एटलीस्ट प्ले स्टेशन पे तो। मल्टीप्लेयर GAMES में तो समझ में भी आता है तुम एफ पी एस चाहिए, बट भाई मिनिमम सिक्सटी एफ पी एस तो दे यार, सिक्सटी, समझ रहे हो कहाँ पहुँच गई जनरेशन यार। PS5 अभी भी सिक्सटी एफ पी एस पे अटका हुआ है, अबे वन ट्वेंटी दो यार गेम में, अब तो वन ट्वेंटी करो at least ten eighty P one twenty सारे GAMES में। ऐसे नहीं एक दो गेम पे ही देते हैं ये लोग, जैसे कि कुछ GAMES पे ही होते हैं वन ट्वेंटी, कुछ GAMES पे ही होता है टेन, फोर के सिक्सटी, तो भाई सब पे दो यार, सब पे दो। इतनी बड़ी कम्युनिटी हो गई है तुम्हारी, अब तो सब पे देना चाहिए भाई इनको। तो यही कुछ डिटेल्स थी यार PS5 Pro को लेके, मेरे थॉट्स यही थे। मेरे को पर्सनली इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, तुम्हें कैसा लगा तुम comment करके ज़रूर बताना यार। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। जिसने भी लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर देना।